Hello and welcome to M M academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इसमें हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान बनाएगा तालिबान की आर्मी। जी हाँ, देखो पाकिस्तान जो है तालिबान को पूरा यहाँ पे सपोर्ट करता है और अब पाकिस्तान तालिबान की आर्मी को भी जो है यहाँ पे डेवलप करेगा। और आज से कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि तालिबान की जो स्पेशल फोर्स है three one three Badri battalion. So basically अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा हो तो ज़रूर देखना। करीब उन्नीस हज़ार लोगों ने इस वीडियो को जो है देखा था और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था जिसमें मैंने ये बताया था कि किस तरीके से अमेरिकन इक्विपमेंट्स को यहाँ पे तालिबान यूज़ कर रहा है। लेकिन अब बात यहाँ पे इक्विपमेंट्स की नहीं है, इक्विपमेंट्स तो तालिबान के पास हैं और ये परचेज भी कर सकते हैं, लेकिन इनके पास प्रॉपर एक सिस्टम नहीं है। आर्मी का जिस तरीके से यहाँ पे सिस्टम होता है, प्रॉपर ट्रेनिंग होती है, किस तरीके से आर्मी जो है यहाँ पे वर्क करती है, किस तरीके से वो यहाँ पे अपने मिशन को कंडक्ट करती है, तो वो सब चीज़ें जो हैं आपको अभी तालिबान के पास देखने को नहीं मिलेंगी। और इन सब चीज़ों को डेवलप करने में यहाँ पे मदद करेगी पाकिस्तान की आर्मी। और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल नवभारत टाइम्स का है। तालिबानी सेना का निर्माण करेगा पाकिस्तान, ISI चीफ जाएंगे Afghanistan. तो ISI जो intelligence agency है पाकिस्तान की, उसके जो चीफ हैं वो जाएंगे Afghanistan और प्रॉपरली यहाँ पे तालिबान की जो सेना है, तालिबान की जो आर्मी है, वो यहाँ पे डेवलप की जाएगी। मतलब पाकिस्तान की आर्मी तालिबान की आर्मी को यहाँ पे गाइड करेगी, उनको यहाँ पे बिल्ड करेगी। लेकिन ये सब होगा कैसे, क्या इतना आसान है? और पाकिस्तान इतना तालिबान में क्यों इंटरेस्ट दिखा रहा है? पाकिस्तान क्यों तालिबान को यहाँ पे डेवलप कर रहा है, तालिबान की आर्मी को यहाँ पे डेवलप कर रहा है? काफी कुछ जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले just go to Google Play Store, download M M academy app. आपको क्या करना है, एम एम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। और अब आप हमारे कोर्स जो है the M M academy dot in पे भी जा सकते हो, बड़ी स्क्रीन पे भी आप पूरे कोर्सेज को एंजॉय कर सकते हो। इसके अलावा आप अगर कोई भी इंडिविजुअल कोर्स यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पे परचेज कर सकते हो और वो भी बिल्कुल कम प्राइजेस में आप सभी कोर्स अवेल कर सकते हो। तो जल्द से जल्द कोर्सेज को अवेल करो। लेकिन सबसे पहले हमको समझना होगा मैप को। देखो, Afghanistan और पाकिस्तान एक बहुत बड़ी ही बॉर्डर शेयर करते हैं और पाकिस्तान का जो क्वेटा वाला एरिया है वहाँ पे आपको बहुत सारे अटैक भी देखने को मिलेंगे। कई सारे टेररिस्ट अटैक जो है ये क्वेटा वहाँ पे होता है। और बेसिकली ये जो बॉर्डर वाला एरिया है ना पाकिस्तान और Afghanistan का, उसमें हमको बहुत ही ज़्यादा अटैक जो है देखने को यहाँ पे मिलते हैं। अब ये अटैक करता कौन है, तो TTP एक बहुत ही बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जो पाकिस्तान में काफ़ी एक्टिव रहता है। बेसिकली जो पाकिस्तान और Afghanistan का बॉर्डर है ना, उस जगह पे ये ज़्यादा एक्टिव रहता है और इसको पाकिस्तान तालिबान भी कहा जाता है। ना तो ठीक है, तो ये बात तो हो गई बॉर्डर की कि किस एरिया पे सबसे ज़्यादा यहाँ पे अटैक होते हैं और कौन से ग्रुप से पाकिस्तान को यहाँ पे सबसे ज़्यादा threat है। लेकिन अगर हम Afghanistan की बात करें तो आज के समय टोटल Afghanistan में आपको तालिबान का रूल देखने को मिलेगा, जहां हम फिफ्टींथ अगस्त को अपने इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट कर रहे थे, तभी तालिबान ने यहाँ पे पूरा कब्जा लिया Afghanistan. और इसके बाद पाकिस्तान की जो सरकार है वो आज के समय बहुत ज़्यादा panic में है और काफ़ी एफ्रेड भी है कि TTP जो है कभी भी यहाँ पे अटैक कर सकता है और ये एक बहुत ही बड़ा threat है पाकिस्तान के लिए। और भविष्य में कोई भी ऐसा अटैक ना हो, TTP पाकिस्तान पे अटैक ना करे, इसके लिए पाकिस्तान की जो intelligence agency है ISI, उसके जो हेड है वो यहाँ पे जाएंगे Afghanistan. और देखो जितने भी ये टेररिस्ट ग्रुप हैं, चाहे वो लश्कर तैयबा हो, जैश ए मोहम्मद हो, चाहे वो तालिबान हो, वो सब जो है ना पाकिस्तान आर्मी की मदद से ही जो है यहाँ पे पावर में आया है। लेकिन अब अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान जो है इन्हीं टेररिस्ट ग्रुप से यहाँ पे परेशान है। अब इनमें सबसे इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिलेगा TTP. और जब से Afghanistan में तालिबान का यहाँ पे रूल आया है तो तालिबान यहाँ पे पूरी तरीके से कोशिश कर रहा है कि पीस बनी रहे, प्रॉपर स्टेबिलिटी हो Afghanistan में, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। Afghanistan की जो आवाम है, जो वहाँ के लोग हैं, वो Afghanistan में रहना नहीं चाहते, वो तालिबान के साथ यहाँ पे रहना नहीं चाहते, क्योंकि उनको पता है कि तालिबान यहाँ पे लागू कर देगा शरिया लॉ। और शरिया लॉ के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो वो भी एक बार ज़रूर देख लेना। तो ठीक है, पाकिस्तान की जो सीक्रेट एजेंसी है, जो इंटेलिजेंस है ISI, उसके जो हेड है वो यहाँ पे Afghanistan जाएंगे। लेकिन वो यहाँ पे क्यों जाएंगे, ऐसी क्या ज़रूरत है पाकिस्तान को कि वो तालिबान की आर्मी जो है यहाँ पे रीबिल्ड करे। देखो आज के समय पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो threat है ना वो है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, बेसिकली इसी को हम कहते हैं TTP. और ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही बड़ा threat है, जो कंटिन्यूसली अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान सोल्जर्स पे जो है अटैक कर रहा है। अगर आप कंटिन्यूसली देखोगे जो क्वेटा वाला एरिया है उस पर भी आपको बम ब्लास्ट देखने को मिलेगा। आज से कुछ महीनों पहले मैंने एक वीडियो भी बनाया था जहां मैंने ये बताया था कि बैक टू बैक दो बम ब्लास्ट हुए थे पाकिस्तान में। और देखो TTP के जो मेंबर है ना वो होते हैं पाकिस्तान में एंटर Afghanistan से। तो Afghanistan का जो ये वाला एरिया है ना, यहाँ से ये पाकिस्तान में एंटर होते हैं, उसके बाद ये अटैक करते हैं पाकिस्तान के सोल्जर्स पे और वापस ये चले जाते हैं Afghanistan में, मतलब ये एस्केप हो जाते हैं। तो इनको जो है यहाँ पे पकड़ पाना मुश्किल होता है, ढूंढना मुश्किल होता है। और ऐसे एक नहीं, कंटिन्यूसली बहुत सारे अटैक हुए हैं पाकिस्तान की आर्मी के ऊपर। और इसी को लेके पाकिस्तान ने यहाँ पे ये डिसीजन लिया है कि हम तालिबान की जो आर्मी है उसको यहाँ पे रीबिल्ड करेंगे, उसको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ट्रेन करेंगे, जिससे जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो मेंबर्स हैं उनको तालिबान की फोर्सेस ही जो है काउंटर कर दे, मतलब तालिबान की जो फोर्सेस होंगी वही जो है इनको यहाँ पे खत्म कर देंगे। लेकिन अगर हम इस पाकिस्तान तालिबान की बात करें, मतलब TTP की बात करें, तो बेसिकली ये जो है ना Pashtun Islamist armed student group है, ठीक है। तो ये एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है और इसमें आपको वेरियस जो मिलिटेंट ग्रुप है वो आपको देखने को मिलेंगे, जो Afghanistan और पाकिस्तान की बॉर्डर पे जो है काफ़ी एक्टिव रहते हैं। तो बेसिकली इस वाले एरिया में जो है ना आपको TTP का जो है रोल यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि TTP तो काफ़ी समय से एक्टिव है, लेकिन पाकिस्तान की सरकार अब यहाँ पे ऐसा क्यों बोल रही है कि हम जो है यहाँ पे तालिबान की जो आर्मी है उसको यहाँ पे रीबिल्ड करेंगे। देखो बेसिकली यहाँ पे जब अमेरिका गया ना, तो अमेरिका के पास जो वेपन्स थे वो सब यहाँ पे ये छोड़ के चले गए। आज जो है वही सब वेपन्स जो है कुछ TTP के जो फाइटर्स हैं उनके हाथ लग गए। तो इसीलिए जो है पाकिस्तान काफ़ी हद तक घबराया हुआ है कि यही जो वेपन्स हैं वो ये पाकिस्तान की आर्मी के अगेंस्ट यहाँ पे यूज़ ना करते। और इसी को लेके जो पाकिस्तान की जो intelligence agency है ISI, उसके जो हेड है वो यहाँ पे बहुत ही जल्द Afghanistan जाएंगे। हालांकि तालिबान ने अभी तक यहाँ पे ऐसा कुछ कंफर्मेशन नहीं दिया है कि पाकिस्तान जो है तालिबान की आर्मी को यहाँ पे रीबिल्ड करेगा। अभी तक इसको लेके ऑफिशियल कोई भी स्टेटमेंट नहीं आई है तालिबान की तरफ से। तो एट लास्ट मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान आर्मी तालिबान की आर्मी को यहाँ पे प्रॉपर तरीके से बिल्ड कर पाएगी? और इससे क्या तालिबान आर्मी TTP जो है तहरीक तालिबान पाकिस्तान को यहाँ पे काउंटर कर पाएगी? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।